lockdown बढ़ा दिया गया है और lockdown को लेकर हमारी सरकारों ने अलग अलग नीतियाँ बनाई हैं, हर किसी वर्ग का ध्यान रखा है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि एक वर्ग जो है वो इसमें छूट गया है, वो है वन गुजर। वन गुजरों के लिए अभी तक कोई ऐसी ठोस पॉलिसी या रियायत या किसी तरीके की सुविधा नहीं मिली है, क्योंकि इनकी अपनी अलग तरीके की ज़रूरतें हैं। lockdown हुआ है, lockdown बढ़ा है और ऐसे ही एक डेरे पर हम वन गुजरों के हैं, देहरादून के पास आशा रोड़ी के जंगलों में इस समय हम चोपड़ा जी हम हमारे साथ हैं।
राजाजी राष्ट्रीय पार्क में।
राजा जी नेशनल पार्क का ये इलाका है। चोपड़ा जी, ये बताइए कि इस lockdown में हर किसी के लिए अलग अलग तरीके की रियायतें दी गई हैं, आप लोगों को किस तरीके की रियायतों की ज़रूरत है, क्या डिमांड है आप लोगों की?
देखिए जनाब, हमारी डिमांड जो है ये है कि जैसे हमारे जानवर हैं, इनके लिए चारा, खल दाना और यानी भूसा पुराली वगैरह। अच्छा, वैसे तो बहुत हमारे पशु ऐसे हैं जो इस टाइम बुग्याल जाने वाले हैं कि ये वैसा भूसा वगैरह खाते भी नहीं हैं, क्योंकि ये हमेशा हरा घास चुगते हैं, जंगलों में रहते हैं, परंतु भूख के मारे। अच्छा, इन्हें भी खाना पड़ेगा क्योंकि इस टाइम जो है पशु बिल्कुल मौत के किनारे पे खड़े हैं, आप देख सकते हैं। अच्छा, गाय, भैंस, बकरी, क्यों ये पहाड़ी नस्लें हैं हमारे पे, तो मतलब ये हमारे गुजर, वन गुजर की जो है इस टाइम बिल्कुल ऐसी स्थिति हो गई है कि पूछो ना। अच्छा, पहले तो हमें ये था कि चौदह अप्रैल तक जो है lockdown रहेगा। अच्छा, लेकिन वो तो ठीक है भाई, ये तो एक मुश्किल का टाइम है, हम लोगों को सबको मिलको मिलकर इसको पूरा करना चाहिए, lockdown जो है पूरा हमें निभाना चाहिए। परंतु जैसे हिमाचल के लोग, डिस्ट्रिक्ट हिम यानी सूबा हिमाचल के लोग जो हैं, गद्दी और वन गुजर, बकरवाल वगैरह, अच्छा, उन लोगों के साथ जो है डॉक्टरों की टीम है और वो यानी अपना प्लान करके जैसे माना बुग्याल में जाते हैं और जा रहे हैं इस मौके पर भी
वहाँ उस राज्य सरकार ने ये सुविधा दी है।
वहाँ उस राज्य सरकार ने ये सुविधा दी है। अच्छा, तो हमारे से हिमाचल और उत्तराखंड जो है सटे हुए हैं दोनों। अच्छा, हमें भी वो सुविधा मिलनी चाहिए।
कहाँ जाते थे आप लोग? आ, थोड़ा मैं दर्शकों की सुविधा के लिए इसे सरल शब्दों में ये बता दूं कि वन गुजर जो होते हैं वो अप्रैल के शुरुआती अप्रैल महीने के शुरुआती दिनों में माइग्रेट करते हैं। ये जो इनके पशु होते हैं उनको लेके पहाड़ों की तरफ जाते हैं, क्योंकि ये जो जंगल है यहाँ पे पतझड़ आ जाता है, हरा चारा नहीं होता, इनके पशु जो हैं वो हरा चारा, पानी सूख जाता है, जैसा बता रहे हैं चोपड़ा जी, तो वो माइग्रेट करते हैं।
पानी सूख जाते हैं।
तो ये लोग उत्तरकाशी और उच्च हिमालयी क्षेत्रों की तरफ माइग्रेट करते हैं ताकि वहाँ जो हरी घास है वो इनके जानवरों को मिल सके, तो वो नहीं मिल रही है। लेकिन मुझे एक एक सवाल मैं आपसे पूछ लेता हूँ, शुभ नाम अपना बता दीजिए।
मोहम्मद शफ़ी है मेरा नाम।
शफीम साहब ये बताइए कि ये जो चारा है, पशु चारा है, वो तो ज़रूरी सुविधाओं में राज्य सरकार ने घोषित किया है, तो आप उसको खरीद के क्यों नहीं खिला रहे हैं अपने जानवरों को?
खरीद के खिलाना इतना साहब, दूध आजकल तो दूध भी बंद हो रखे, अब आना जाना पर परेशान हो रखे, लेकिन वो तो एक सरकार का बहुत अच्छा नियम भी है कि बचा रही है सरकार, सारे लोगों को बचा रही है जैसे जैसे करके। लेकिन लेकिन ये जो आजकल का हमारा गर्मियों के मौसम में हमारा उत्तरकाशी पहाड़ों के अमालियों में जाने का था पशुओं का, तो इसलिए हमारे पशु बहुत परेशान हो रखे, हमारा रोटी रोजी का मसला आ रहा है, उसमें बड़ी परेशानी का मामला आ रहा है।
आप ये कह रहे हैं कि जो आपके पशु हैं, कितनी संख्या रहती है पशुओं की?
पशुओं की तो हजारों से ऊपर की तादाद में है।
अब हज़ारों के लिए बाज़ार से चारा खरीदना भी मुमकिन नहीं है क्योंकि पैसा बहुत लगेगा।
हाँ खरीद नहीं सकते हजारों के लिए। उसमें ऐसा है दूध देने वाले पशु भी हम पालते हैं, हम फंडर पशु भी पालते हैं जो गाभन होते हैं, वो तो जोड़ कटड़ी है बछड़ी है वो भी पालते हैं। तो हमारा इसी तरह ये रोजी रोटी का ये लगा हुआ धंधा रहता है। हम हम खरीदते हैं, इधर परे नहीं बेचते, हम पालते हैं पशु को, जो कटड़ी थोड़ी बच्चा हुआ तो उसको पालना पालना पोषण हमारा। तो इसलिए हमारी ये गुजारिश है कि हमें जैसे कि हिमाचल की सरकार ने हिमाचल के पब्लिक के जनता के लिए सोचा, उत्तर हमारे उत्तराखंड की सरकार भी हमारे लिए ये सोचे और हमें उत्तरकाशी के जंगलों में हमारे पहाड़ों में अपना चार पाँच महीने के लिए हम जाते थे, हमें वो भेड़ बकरी या कनौरों के लिए या वन गुजरों घमूतों के लिए जैसे था हमारे लिए वैसा ही परंपरा जैसा हमारा बना आया उसी लिए हमारा बने जाए।
मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि राशन को लेके आप लोग भी राशन खरीद के ही खा खाते हैं, तो क्या राशन को लेके कोई लोग आ रहे हैं यहाँ राशन बांटने, या आप लोगों के राशन कार्ड हैं क्योंकि वन गुजर आप लोग हैं तो राशन मिल रहा है आपको, कुछ क्या व्यवस्था हो रही है?
इक्का दुक्का राशन कार्ड है भाई साहब। अच्छा, परंतु यहाँ पे राशन के नाम से या किसी सुविधा के नाम से कोई आप व्यक्ति यहाँ नहीं आया, केवल जंगलों में नहीं आया।
जंगलों में यहाँ नहीं आया
केवल आज आप ऐसे व्यक्ति हैं कि जो lockdown में यहाँ आए हैं करो। अच्छा, परंतु ऐसा कुछ नहीं है, उससे हमारे पे ज़्यादा प्रभाव पड़ा है। कुछ लोगों ने दूध छोड़ दिया, डंगरों को चारा नहीं मिला तो दूध सूख गया, तो रोजी रोटी का मसला यहाँ आके जो है हमारा अधूरा हो गया।
के दूध के धंधे पे इसका असर पड़ रहा है।
अच्छा, इसका सारा पूरा असर है। जब दूध हमारा बिकेगा नहीं, राशन हमें मिलेगा नहीं, तो पूरा हमारा असर हम हमारे पड़ गया इस बात का है जी। अच्छा, और, और हम इसके अलावा जो है हमारी रोजी रोटी का कोई मसला ही नहीं है, कोई पेशा ही नहीं है। अच्छा, लेकिन मेरी सरकार से विनती है, खासकर त्रिवेंद्र रावत जी से, जो हमारे सीएम हैं यहाँ के, अच्छा, और यहाँ के उच्च अधिकारी सचिव वगैरह उनसे, और मोदी से, मोदी जी से भी, अच्छा, कि हम लोगों की परंपरागत से जैसे हम लोग जा रहे हैं आ रहे हैं, अच्छा, हिमालय में हमारी जो है वैसे ये नहीं व्यवस्था बनाई रखी जाए। और मुझे पूर्ण विश्वास है कि हम जो जंगल के लोग हैं, हमें ये वायरस, मैं वैसे तो कुदरत वाला जाने, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि नहीं होगा और नहीं है।
इस टाइम तक किसी को नहीं है, क्योंकि एक तो हमारे में दूरी है, हमारे में किसी का बाहर के व्यक्ति का आना जाना नहीं है, और दूसरे जड़ी बूटी जो है, अच्छा ये हमारा जो है बिल्कुल सच्चा खाना है, सारी चीज़ें मतलब सही है, आप हवा हमारी सही है, इसलिए।
जीवनचर्या, इनकी संस्कृति और इनकी रोज़ी रोटी का ध्यान रखा जाना चाहिए, क्योंकि इनको माइग्रेट करना होता है और पशुओं की संख्या इतनी ज़्यादा है कि उसका चारा आप खरीद कर उसकी भरपाई नहीं कर सकते, तो इनका निकलना इस समय में बहुत ज़रूरी हो गया है। तो उम्मीद है कि आगे सरकार जो पॉलिसीज़ बनाएंगी उसमें वन गुजरों का भी ध्यान रखा जाएगा। Robin Singh Chauhan, Uttarakhand gazetteer.